जो नेख्ट चीज आपकी control panel में वो है user account अब user account क्या होता है आप ऐसा समझ के चलो कि एक company है और उस company में दो तरह से हम सोच सकते हैं पहला तो ये कि एक ही मालिक है और दूसरा ये जिसमें एक से ज़्यादा मालिक है पहले उसकी बात करें जिसमें एक ही मालिक हुँ, तो मालिक के हाथ में बहुत सारी कमाड होती है, या इनकी बहुत सारे फैसले करने की तागत होती है, कि किसी वेक्ति को रखना है, किसी वेक्ति को नहीं रखना है, या फैक्टरी का व्यू चेंज करना है, या काम का व्यू च चाहिए गटानी चाहिए इस तरह की बहुत सारी सीजी होती है यह सारे फैसले कौन लेता है मालिक लेता है अगर हम यह सोचें कि उस कंपने में काम करने वाला नौकर या एंपलॉय को यह आजादी दूसरे एंपलॉय को नौकरी पर रखे या किसी के सेल्दी बढ़ा सके या अगर मालिक कहता है कि वही यह आते या काम कड़ो तो एंपलॉय कर सकता है उसकी इजादत के वगर नहीं कर सकता ह। तो इसी तरह से कंप्यिटर में दो आकांट बनते हैं एक तो मेन अकांट होता है अट मैंस्टेटर जिसको मालिक माल सकते हो और एक बनता है यूजर अकाउंट उसको लिमिटेड अकाउंट भी बोलते हैं या स्टेंडर्ड यूजर भी बोलते हैं वो सारे काम नहीं कर सकता है में फर्क यही होता है कि जो काम एडमिस्टेटर अकाउंट कर सकता है वह काम यूजर अकाउंट या लेमिटेड अकाउंट या स्टेंडर्ड यूजर नहीं कर सकता है अगर एड्मिस्टेटर इजाज़त देता है तो कर सकता है अदरवास नहीं कर सकता है कुछ काम होगेगी वह काम कैसे हो सकते हैं जैसे हम कोई नया software computer के डाल रहे हैं या कोई game डालने की process कर रहे हैं या internet setting कर रहे हैं या कई बाट date or time change करना चाहते हो या आप भी कही सारी चीज़े हैं तो उन सारी चीज़ों के लिए आपको administrator की जाज़त नेली पड़ती है एक इसका दूसरी तरह से भी सोच सकते हो कि जैसे company में दो नेकती है मालिक partner वाली होती है तो partner में क्या होता है कि दोनों के पास बराबर की ताकत होती है जो काम पहला कर सकता है भी काम दूसरा कर सकता है इसी तरह से computer में भी दो administrator account हो सकते हैं यालिकि एक से ज़ादा मालिक पी हो सकते हो और इंपय तो कितने ही बना सकते हो इसके बाद एक चीज ये भी होती है कि आप ऐसे सोच सकते हो आप की घर में छोटे भाई बहन हो काउं हेंका है वी कुछ काम ये ना कर पाइं तो आप उनके लिए लिए औरैकने के बाद लिमिटे एकाम करने के बाद और उन्हा उसे कहल खोल के देथैं तापकि वो गुछ काम कर सकते हैं की समस्की नेकिन खोल की काम हो स्कती है बाड दो सकते हैंlect paint खोल सकते है पुछ setting कर चकते हैं लेकिन सारे काम नहीं कर सकते हैं आ ना यहनि कि सिधा-सिधा कहने हैं तो वह काम जो computer को नुख्सान पहुंचा सके या computer को कुछ बड़ा बदाव कर सके हैं ऐसे काम नहीं कर सकते हैं अब युबास उन्हीं उसके बाद next चीज होती है user account बनाते कैसे है user account बनाने के लिए start button में जाते है control panel में जाते है control panel में जाने के बाद यहाँ पर आपका option होता है user account user account पे click करेंगे जैसे user account पे click करेंगे तो ये एक window आपके सामने खुलेगी किस चीज के लिए है make changes to your user account या manage another account एक चीज और है कि अगर आपको कोई user account बनाना है फिर चाहे आप administrator बनाए या कोई user account बनाए तो आपको administrative account में जाकर के ही वराना होगा किसी limited account में user account में जाकर के आप administrative या दूसरा user account की rate नहीं कर सकते हैं ऐसे ही समझें जैसे कि कोई employee किसी दूसरे employee को नोख़ी पर नहीं रख सकता है कोई मालिक ही रख सकता है तो मालिक के पास जाना जरूरी है तो इसलिए हम administrative account की खोलेंगे और उसी के अंदर user account या दूसरा administrator account create करेंगे आपी बनाए समझेंगे तो सबसे पहले हम क्या करते है manage another account पे click करेंगे click करने के बाद यहां पर वो user हमारे सामने आ रहे है जो पहले से create है इसमें से दो account administrator है जैसे कि यह सरेशादर वाला account administrator है यह master account administrator है यह reena account standard user है और यह guest account यह अलग account होता है जो defaultly आपके system में create होता है तो यह standard user है limited account है यानि कि जो काम जो सारे काम नहीं कर सकता और यह क्योंकि दोनो administrator account है तो इसलिए जैसे कि software install करना जैसे कि software install करना खोई या नया user बराना इस तरह के जितने भी काम है यह दोनो कर सकते है ज़र आप हम नया user कैसे बराएंगे यहाँ पर नीचे एक option है create a new account इस पर क्लिक करेंगे जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगर आपको दो चीजे चुड़नी है पहला तो आपको नाम लिखना है सपोज मैं नाम पर नाम लिए देता हूं शान उसके बाद standard user वो जो limited काम करेंगा और administrator वो जो सारे काम करवाएगा यह पर तो पूरी तरह से क्लिए रहा है तो हम standard user ही बना रहे है standard user बनाएंगे और create account पे क्लिक करनेगे तो यहाँ पर एक नया standard user आपको दिखने लगेगा जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो इसकी कुछ setting हमारे सामने हाँ बर दिखाई देगे जैसे की change the account name अगर इसका name change करना चाहते हो suppose account change name करना चाहते हो तो यहाँ पर suppose मैं इसको पूरा नाम देना चाहता हूँ change name पर क्लिक कर दो तो इसका नाम देओ change डाएगा next है create a password अगर password लगाना चाहते हो create a password पर टिक लगाओ यहाँ पर आपको password डालना होगा suppose मैंने डाल दिया 1 2 3 याद रखना ज़रूरी है password हिंट दे सकते हो suppose कि जैसे आपने अपना कोई mobile number डाल दिया या किसी का नाम डाल दिया और काफी समय बाद आप इसको बोल रहे हो तो आपको किसी करण से याद नहीं रहा और उसके लिए आप यहाँ पर हिंट दे सकते हो कि इस तरह का कुछ था जैसे कि आपने पहले तीचर का नाम डाल दिया या अपने फेवरेट बुक का नाम डाल दिया जैसे कि अबरी फेबुक इस तरह से हिंट का इसमाल कर सकते हो फिलाल में हिंट नहीं डाला उसमें create password पे click करते हूँ अब क्या हो गया हमारा user account password protected हो गया जाने कि जिसको password पता होगा वही हमारा user account खोल पाएगा otherwise नहीं खोल पाएगा अगर remove करना चाहते हो password को तो remove कर सकते हो remove करने के लिए remove password पे click करेंगे और रिमोट पासवर्ट पर यहां पे क्लिक कर दें तो हमारा पासवर्ड खट जाएगा सेट अप पोटेशल कट्रों इसमें जैसे कि मैंने बताया था कि अगर मालिक चाहता है कि नौकर कुछ काम कर पाए तो हम उसको कह देते हैं कि यह काम कर लो अपनी मर्जी से नहीं करेगा मालिक की चाहती ही करेगा तो यहां पर वही चीज है हम जो काम चाहते हैं वह इस से करा सकते हैं इसको बता सकते हैं इसका इस्तमाल नहीं करो तो ज्यादा महतर है क्योंकि computer अपने आप ही deferently इसको इतनी ज्यादा पावर दे देता है user account को कि वो काफी सारे काम को प्रकुद कर सकता है तो हमें इसकी ज़रत नहीं परती है चेंग दा account type चेंग दा account type में क्या होता है जैसे हमने इसको standard user बना रखा है अगर हम चाहते हैं कि यह administrator बन जाए तो इसको administrator भी बना सकते है यहीं पर डिलीट दा account अगर account डिलीट करना चाहते हो तो यहां से डिलीट कर सकते हो जब डिलीट पर क्लिक करोगे तो यहां पर यह कुछ हैगा delete file और keep file हाम तो पर अगर हमने user account खोला है और उसमें कुछ काम किया है सबोस्थ हमने paint बना करके paint में file खोल पर कोई file बनाई है या word में या notepad में कुछ save कर रखा है तो वह हमारी file होती है अगर हमने user account में बराई है तो अगर delete करने से पहले आप उन file को किसी दूसरे user account में रखना चाहते हो तो keep file करोगे और अगर उन्हें भी delete करना चाहते हो तो delete file कर सकते हो खिलाल जैसे में keep file कर रहा हूं तो यह दिखाने के लिए कि जो हम file रखते हैं वो हमें कहां पर दिखाए देए तो delete file तो keep file हमने कर दिया और यहां से delete कर देते हैं account को हमार अकाउंट delete हो गया जो हमने बनाया था अब वो जो file हमने रखी है वो कहां रखी गई है इसको यहां से बंद कर देते हैं वो हमें अभी क्योंकि हमने खोला ही नहीं हो अकाउंट इसलिए हमें वो फाइल दिखाए नहीं देगी अगर हम इसको खोल लेते हैं account को तो फाइल हमारी यहां पर save हो जाएगी एक चीज यह भी है कि इस account को खोलो होगी कैसे आपने देखा होगा जब भी आप computer खोलते हो तो आपको दो या दो से जादा पिच्रे दिखाए देती हैं किस पर लिखा होता है user account उचांत या student इस तरह से लिखा होता है तो आप किस student वाले पे click कर देते हो जैनि कि वो user account इस तरह से दिखाए देते हैं तो पहले से बना र कर दोगे तो system को बंद करके दोबारा चलाओगे या restart करोगे या यहां से जाकर के start बटन से यहां पर दो option आपको मिल जाते हैं switch to user और log off switch to user करोगे तब भी आपको computer में सारे user account यह दिखा देगा और जिस भी user account पर आपको जाना है तो click करके आप पहुंच जाएंगे और log off अगर करेंगे switch to user में क्या होता है कि आप दूसरे user account पर पहुंच जाते हैं लेकिन पहले वाला account बंद नहीं होता है यानिकि पूरी तरह से off नहीं होता है लेकिन अगर आप लोग आफ करेंगे तो पहला अकाउंट बंध होगा और फिर उसके बाद आप दूसरे अकाउंट में पहुचेंगें यह था आपका यूजर अकाउंट नेक्स्ट क्लास में आगे की बात होगे